Hello friends, welcome to golden career. एक बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है एंड मेल्स पे, एल्स ये वीडियो नहीं बनाते, जिसमें एक मेन क्वेश्चन ये तो नहीं है कि रिजल्ट कब आएगा। मेन क्वेश्चन आप लोगों की तरफ से ये है कि सर CUTOFF से मेरे पाँच नंबर ही ज़्यादा हैं, मेरे तीन ज़्यादा हैं, मेरे दस ज़्यादा हैं, तो फाइनल सिलेक्शन मेरा होगा कि नहीं होगा। इसको लेके I don't think किसी वीडियो की ज़रूरत थी, लेकिन फिर भी चूँकि बहुत ज़्यादा क्वेरीज हैं इसलिए हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। ऑलरेडी जब आपके इंटरव्यू हो रहे थे तब कुछ लोग बोल रहे थे कि आ, सर मेरा पेपर तो एवे एवे हुआ है, मैं इंटरव्यू की प्रिपरेशन क्यों ही करूँ, आ, क्योंकि मेरा जो है आ, मतलब पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो चांस बहुत बहुत कम है। तब मैंने बनाया था वीडियो कि CUTOFF के MARKS कितना ऊपर हैं कितना नीचे हैं, सिलेक्शन के चांस सबके रहते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम बात करेंगे RESULT के बारे में, बाकी चीज़ों के बारे में जो भी आप यहाँ पर जानना चाहते हैं उसके बारे में। उससे पहले मैं बता दूं कि आप में से बहुत से लोग वर्किंग होंगे या बैंक अब ज्वाइन करने जा रहे हैं, बहुत से लोग already as a office assistant as a clerk work कर रहे होंगे बैंक में, एंड बहुत से लोग as a scale one officer work कर रहे होंगे बट बैंक स्विच करना चाहते होंगे या स्केल टू के लिए अप्लाई किया होगा, तो उनके लिए JAIIB आपको मैंने ऑलरेडी बताया है कि कितना इंपॉर्टेंट एग्जाम है ये, एंड JAIIB important भी है, साथ में आपकी सैलरी भी बढ़ाता है, उसके साथ में प्रमोशन की जो uh, एक क्राइटेरिया है कि आपको छः साल में प्रमोट होंगे उसको भी कम करता है एक साल से। तो इसको ज्वाइन करने के लिए आप OLIVEBOARD कोचिंग प्रोवाइड करता है एंड क्रिसमस ऑफर चल रहा है, 55% ऑफ है, जिसमें इनका बहुत ही आ, मैं कहूँगा कि इससे ज़्यादा डिस्काउंट तो शायद नहीं मिलेगा। आपको कोर्स पे 55% का डिस्काउंट मिलता है। सिर्फ कोड यूज़ करना है, यहाँ पर कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है XMAS Christmas basically code use करना है। लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जब आप लिंक पर ओपन करेंगे तो वहाँ पर वो आपसे बोलेगा आ, अपना email ID, name and phone number enter करने को। वो एंटर करने के बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो ऐसे पेज ओपन होगा। Then आप गेट इट नाउ पे क्लिक कर सकते हैं। जस्ट मिनट, यहाँ पर नेटवर्क इशू है, ये मैं आ, आपको भी दिखाता हूँ कि कैसे आप करेंगे। हाँ, तो अभी ये आपका ओपन हो गया है। तो यहाँ पर आपका ऐसे ओपन होगा। आप JAIIB के सिर्फ मॉक्स लेना चाहते हैं तो वो भी आप जो है 1499 प्राइस है, बेसिक जो उनका MRP है या बोलें या जो एक्चुअल प्राइस है वो ये है। आपको अगर डिस्काउंट चाहिए तो यहाँ पर आप लॉन्च कोड यूज़ कर सकते हैं, ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आप XMAS code use कर सकते हैं, 55% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। CAIIB का जो कोर्स है वो फोर ट्रिपल नाइन का है, जिसमें आपका BFM plus ABM दोनों इंक्लूड है, एंड JAIIB का जो है वो थ्री ट्रिपल नाइन का है। एक बार चेक जरूर करिएगा, रजिस्टर करिएगा। यहाँ पर OLIVEBOARD बहुत बार फ्री मॉक टेस्ट लाइव कराता रहता है, जिसमें आपको रैंकिंग एंड ऑल का आइडिया लग जाता है। एंड इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, वीडियो लेसन्स मिलेंगे, कंप्लीट टेस्ट सीरीज मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लास होंगी जिनको आप बाद में भी देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको लाइव अगर मिस हो गया तो फिर आप नहीं देख पाएंगे। अब हम बात करते हैं अपने एक्चुअल मुद्दे के बारे में। वो क्या है, वो है आपका फाइनल सिलेक्शन को लेकर।
देखिए अब आपका जो टेलीग्राम ग्रुप में इतने लोगों ने कमेंट किया, उस पर हमने किसी पर भी रिप्लाई नहीं किया, टाइम की कमी की वजह से रिप्लाई भी नहीं हो पाया। लेकिन लोग बोल रहे हैं सर CUTOFF से दो नंबर तीन नंबर ओपन ऊपर हैं, अब बहुत टेंशन हो रही है, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। देखिए पहली बात, आप इंटरव्यू ओवर हो चुका है, दे चुके हैं, मेंस एग्जाम आपका ओवर हो चुका है, आप दे चुके हैं। अब आपके हाथ में क्या है? ज़ीरो, कुछ भी नहीं है आपके हाथ में। क्यों? क्योंकि अब आप कुछ नहीं कर सकते हैं, सब कुछ तो हो गया, तो टेंशन लेने का फ़ायदा नहीं है। यहाँ पर अगर मैं बात क्लियर क्लियर बोलूँ सिलेक्शन चांसेस के, तो मैंने लास्ट ईयर की CUTOFF को लेते हुए एक वीडियो बनाया था जिसमें क्लियर किया था कि अगर किसी के 10 नंबर ऊपर भी हैं तो उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, और किसी के जस्ट CUTOFF के आसपास से दो नंबर ऊपर थे तो उनको सिलेक्शन हो गया। ठीक है, कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आपका इंटरव्यू कैसा गया है। जब इंटरव्यू चल रहा था तो मैंने बोला था कि पूरा फोकस इंटरव्यू पर करिए, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि कितने MARKS मेन में आए हैं, क्योंकि जो लोग क्लियर होते हैं, जो एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं, उनके MARKS इंटरव्यू के बाद ही आईबीपीएस बताता है, इंटरव्यू के पहले नहीं बताता है। पहले होता था कि इंटरव्यू के पहले पता चल जाते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल नहीं चलते हैं। इस वजह से इंटरव्यू में पूरा फोकस आपको करना चाहिए था। तो टेंशन छोड़िए, सबके इक्वल चांस हैं। जितने भी लोगों को इंटरव्यू में बुलाया गया है, इसीलिए बुलाया गया है क्योंकि आपके चांस हैं वहाँ पर सेलेक्ट होने के। सेकंड चीज़, लोग पूछ रहे थे कि सर क्या इंटरव्यू में फेल भी कर सकते हैं, जिनके CUTOFF के MARKS बहुत ऊपर है ना, CUTOFF से बीस नंबर पच्चीस नंबर ऊपर है, उनको लग रहा है यार ये तो बढ़िया आ गया हमारे, फेल ना कर दे इंटरव्यू में। तो इसका आंसर है यस। लास्ट ईयर का जो हमने दिखाया था ना रिव्यू अपना इंटरव्यू क्लासेस का, तो उसमें एक दो लोगों ने बोला था सर मैंने तो बढ़िया से किया लेकिन पता नहीं किस वजह से मुझे फेल कर दिया। तो इंटरव्यू में इन जनरल मैं बोलूँ तो फेल नहीं करते हैं, लेकिन जब आप कोई ब्लंडर करके आते हैं तो आपको फेल करते हैं। जैसे लास्ट ईयर का ही मैं एक बताऊँ, आ, तो एक लड़की थी, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, बट वो आई थिंक शाम को चार बजे या पाँच बजे उनका इंटरव्यू स्टार्ट हुआ था और वो जाकर वहाँ पर गुड मॉर्निंग विश की। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, आपने गुड मॉर्निंग विश कर दिया, ठीक है। सेकंड मिस्टेक उन्होंने की, वो वहाँ पर बिना बताए चेयर पे बैठ गई, जो उन्होंने खुद बताया। एंड थर्ड मिस्टेक ये कि जब वो जाने लगी तो आप गुड नाइट भी विश नहीं कर रहे हैं, शाम के पाँच बज रहे हैं, छः बज रहे हैं, आप कुछ भी करिए, ठीक है, आप थैंक यू भी नहीं बोल रहे हैं। तो ये आ जाता है कि आप बेसिक प्रिपरेशन भी इंटरव्यू की करके नहीं आए हैं। हमने डूज एंड डोंट्स जो इंटरव्यू के बताए थे वो अगर आप वीडियो ढंग से देखे होंगे, कुछ चीज़ें हैं वो आपने देखी होंगी, तो आपको डेफिनेटली फेल नहीं करेंगे। दूसरा क्या है, आपने इंटरव्यू तो जितने भी बेसिक डूज एंड डोंट्स हैं उनको तो फॉलो किया है, लेकिन आपने वहां पर एक भी क्वेश्चन का सही आंसर नहीं किया या एक भी क्वेश्चन का आंसर नहीं किया। देखिए अगर पैनल आपसे दस क्वेश्चन पूछा था जिसमें से आपने पाँच का आंसर कर दिया और पाँच का आंसर नहीं कर पाए, ओके ओके नंबर आपको मिल जाएंगे नियर अबाउट पचपन साठ नंबर अगर सब कुछ आपका सही रहा है। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपसे दस क्वेश्चन पूछे गए, आपने तो भैया दसों के आंसर किए लेकिन दस के दस आपके गलत आंसर थे, आपका यहाँ पर फेल होना कंफर्म है। या फिर आपसे पाँच क्वेश्चन पूछे गए और आपने पाँचों में बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ बोल दिया, सॉरी सर मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, मैं वहाँ नहीं याद आ रहा है, मैंने नहीं पढ़ा है। तो दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन में ही चलता है। अगर आपसे सारे क्वेश्चन पूछे गए और सारे में आप रिकॉल नहीं कर पाए आंसर क्या है, तो समझ जाते हैं कि आप सीरियस कैंडिडेट नहीं हैं। आपने मेंस तो जरूर क्लियर कर लिया है, लेकिन आप जो है नहीं ले रहे हैं बैंक की जॉब को अच्छे तरीके से, ठीक है। तो उस कंडीशन में भी जो है पैनल आपको फेल कर देता है। नेक्स्ट आपके MARKS जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। लास्ट ईयर भी दो तीन लोगों ने किया था। कैजुअल्स में जब आप इंटरव्यू देने चले जाते हैं, बहुत लोग चले जाते हैं। लास्ट ईयर एक भाई साहब थे, वो जीन्स में चले गए थे, मुझे नहीं पता उनके MARKS कितने आए, लेकिन ये बहुत ही बड़ा ब्लंडर है। आप एक इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, आपको फॉर्मल्स में ही जाना है। मैंने पहले भी बोला था कोई नेसेसरी नहीं है आप ब्लेज़र पहने, आप टाई पहने, बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप एक ट्राउज़र, एक शर्ट एंड एक बेल्ट जो कि फॉर्मल हो, ठीक है। आप ऐसा नहीं है कि बड़ी सी आ, बक्कल वाली बेल्ट पहन के जा रहे हैं जिसमें शेर चीते बने हुए हैं, वो बिल्कुल नहीं चलेंगे। उतना आपने पहन के गए हैं और प्रॉपर आपके शूज़ हैं, ठीक है, चलेगा बिल्कुल। आपने स्वेटर पहना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं, टाई नहीं लगाई कोई दिक्कत नहीं है। टाई तो वैसे भी नेसेसरी नहीं है इंटरव्यू के लिए, मैंने हज़ार बार बताया है। तो इन सब चीज़ों से आप खुद जज कर सकते हैं कि इंटरव्यू में आप फेल होने वाले हैं या पास होने वाले हैं। बात करें रिजल्ट की, तो आपका फर्स्ट जैन को I guess result आता है आ, या थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। वैसे आपको फर्स्ट जैन को यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। न्यू ईयर कुछ लोगों के लिए अच्छा होने वाला है, कुछ लोग के लिए ख़राब होने वाला है, लेकिन जिनका भी सिलेक्शन नहीं होता है, मैं मानता हूँ आप अगर फिर से डे वन से मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन नेक्स्ट ईयर ज़रूर होगा। रही बात वैकेंसीज़ की, ज़रूर से ज़रूर आएंगी। आरआरबीज़ में तो वैकेंसीज़ पक्का आएंगी, इनकी टेंशन मत लीजिए। एंड नेक्स्ट चीज़ ये हो गई कि आर आर बीज़ का प्राइवेटाइजेशन कुछ नहीं पता है, होने को हो भी सकता है, ये भी एक क्वेश्चन ग्रुप में पूछ रहे थे आप लोग, नहीं होने को नहीं भी हो सकता है। फिलहाल तैयारी करिए, आपके पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। अगर आपके पास जॉब के बहुत सारे ऑप्शंस होते तो आप यहाँ पर बैंक की तैयारी नहीं कर रहे होते, ठीक है। अगर आप बैंक की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसका मतलब बहुत कम लिमिटेड ऑप्शंस हैं आपके पास, तो अच्छे से तैयारी करिए, जॉब करिए। एंड I hope आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। कोई और डाउट है तो बताइएगा, एक लाइव सेशन कर लेते हैं और उसमें हम आपके सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे। तो ये कमेंट करके बताइएगा लाइव सेशन अगर करना है तो। एंड बाकी एक बार रिजल्ट आ जाए फिर हम बताते हैं कि डॉक्यूमेंटेशन का जो प्रोसेस है वेरिफिकेशन का, उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें ले जानी है। एंड वंस अगेन, जिनके भी कोई डॉक्यूमेंट पेंडिंग थे, जिनके मार्कशीट्स में नाम गलत थे, डेट ऑफ बर्थ गलत थी, हाई स्कूल का मार्कशीट था, बर्थ सर्टिफिकेट नहीं था, करेक्टर नहीं था, उन सबको अरेंज कर लीजिए, वरना फिर अभी जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका जैन में रिजल्ट आएगा एक तारीख को, फेब में बैंक से स्टार्ट कर देंगी, कुछ जैन में स्टार्ट कर देंगी, एंड मार्च अप्रैल मई इन तीन मंथ में लगभग सारी बैंक आपकी ज्वाइनिंग करा देंगी। कोई भी डिले इसमें नहीं होता है, क्योंकि फिर नया सेशन स्टार्ट करना होता है, इंटरनल प्रमोशन, इंटरनल ट्रांसफर, ये सब प्रोसेस भी बैंक को स्टार्ट करने होते हैं।
ठीक है, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ज्वाइनिंग फटाफट आपकी हो जाती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई और डाउट है तो कमेंट जरूर करिएगा। Thank you and all the very best for your future. बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सिलेक्शन के चांसेस सबके बराबर हैं।